Hello friends, welcome back to positive approach. This is Nitesh Bhardwaj. कैसे हो आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपका मेरे चैनल positive approach में स्वागत है। आज जो है हम टॉपिक, नया टॉपिक जो है स्टार्ट करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है arithmetic progression AP के बारे में हम पढ़ेंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और देखिएगा किस तरीके से जो है क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं, कौन कौन से यहाँ पर जो है फॉर्मूलाज यूज हुए हैं। arithmetic progression, सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि सीक्वेंस क्या होती है। फॉर एग्जाम्पल मैं बिल्कुल शॉर्ट में बताऊंगा। कोई नंबर है, कोई नंबर है हमारे पास, जैसे वन थ्री फाइव सेवन नाइन, जिन्हें किसी लॉ के अकॉर्डिंग जो है अरेंज किया गया है। जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर जो है ये ऑड नंबर है, या हम कोई और ले लेते हैं जैसे टू फोर सिक्स एट टेन, किसी लॉ के अकॉर्डिंग जो है इन्हें अरेंज किया गया है। इसे कहा जाता है सीक्वेंस। क्या कहा जाता है इन चीजों को? इसे क्या कहा जाता है? सीक्वेंस कहा जाता है। और जब इस सीक्वेंस को जो है जैसे one plus three plus five, जब इस सीक्वेंस के अंदर प्लस का साइन लगाया जाता है, इस सीक्वेंस को जो है साइन प्लस के द्वारा जो है जोड़ा जाता है, तब यह सीक्वेंस क्या बन जाती है हमारे पास? यह सीक्वेंस बन जाती है हमारे पास सीरीज। क्या बन जाती है? सीरीज। I hope आपको सीक्वेंस और सीरीज का कॉन्सेप्ट अच्छे से पता चल गया होगा। जैसे यहाँ पर है two four two four six eight ten, हमारे पास क्या है? यह एक सीक्वेंस है। लेकिन जब हम इसके बीच में प्लस साइन लगा देते हैं तो यह क्या बन जाती है? यह बन जाती है हमारे पास सीरीज। और सीरीज को डिनोट किया जाता है इस ग्रीक लेटर से, उसे क्या कहा जाता है? सिग्मा कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? सिग्मा कहा जाता है। अब सीरीज से जो है हम किसी भी एग्जाम्पल में कुछ फर्स्ट टर्म निकाल सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल से समझते हैं, हमारे पास एग्जाम्पल दिया गया है a n is equal to two n plus five, find first three term. First three term निकालिए यहाँ पर, ठीक है। अब पुट एन के लिए वन, ए वन आ गई हमारे पास, पहली टर्म क्या आ गई? Two into one plus five which is equal to seven. A two कितनी आ गई? Two multiply by two plus five which is equal to two two jar four, five plus four nine. A three कितनी आ गई? Two multiply by three plus five which is equal to three two jar six plus five eleven. तो आप यहाँ पर देख रहे हैं पहली तीन टर्म कौन कौन सी आ गई हमारे पास, सेवन, नाइन और इलेवन। यह तो जो कॉन्सेप्ट था, यह सीक्वेंस और सीरीज का कॉन्सेप्ट था। अब हम arithmetic progression के बारे में पढ़ेंगे, AP क्या होती है, और फिर उसके जो है कुछ फॉर्मूलाज पढ़ेंगे और क्वेश्चन जो है उसके सॉल्व करेंगे। ऐसी सीक्वेंस, मान लीजिए कोई सीक्वेंस है a one a two A three, A four, A five, so on up to N term. ये कोई सीक्वेंस है हमारे पास, ठीक है, किसी डेफिनेट लॉ के अकॉर्डिंग जो है अरेंज की गई है और वो ऑर्डर क्या है देखिए। अगर इस सीक्वेंस में हमारे पास आता है A K plus one is equal to A K plus D, अगर यह सीक्वेंस हमारे पास होता है तब यह टर्म, तब यह सीक्वेंस क्या कहलाती है, तब यह कहलाती है AP series. कौन सी सीरीज कहलाती है? Arithmetic progression series. यहाँ पर आप देखिए इसका क्या मतलब है, जहां पर A K plus one for example मान लीजिए ए थ्री है, ए थ्री है तो यहाँ पर कितना आएगा ए टू प्लस डी, कितना आएगा A two plus D. For example अगर यहाँ पर मान लीजिए के थ्री है तो A four is equal to A three plus D, जहां पर डी क्या है, डी हमारे पास है कॉमन डिफरेंस, ठीक है, और ये तो टर्म्स हैं आपको पता है। और कॉमन डिफरेंस कैसे निकलता है डी, जैसे अगर मान लीजिए यह हमारे पास सीरीज है तो कॉमन डिफरेंस निकलेगा A two minus A one which is equal to also D निकलेगा, A three minus A two D होगा, A five minus A four, और डी जो है हर जगह हर इंटरवल में क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो ऐसी सीरीज को क्या कहते हैं हम, ऐसी सीरीज को कहते हैं arithmetic progression series, जिसमें जो है ए एन last term कैसे निकलती है, इस फॉर्मूला को जो है आप नोट डाउन कर लीजिए, A plus N minus one into D, जहां पर डी क्या है हमारे पास, डी है कॉमन डिफरेंस, ए है first series, first number, first term है, और एन क्या है, नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है हमारे पास। सिमिलरली अगर यहाँ पर हमें S N sum of AP series का निकालना है तो क्या फार्मूला होगा, देखिए N by two two A plus N minus one into D, यह क्या है sum of AP series. एक और फार्मूला होता है sum of AP series का, वो क्या होता है N by two A plus L, और यह जो हमारी last term है ए एन टर्म है, इसे एल से भी क्या है डिनोट किया जाता है। ये तीन फार्मूला जो है आपको पता होने चाहिए। यह है हमारी ए एन टर्म, हमारी last term जिसे एल से भी डिनोट किया जाता है, S N sum of N terms, और एस एन का फार्मूला एक यह भी होता है N by two A plus L, जहां पर हमारे पास नंबर ऑफ टर्म और last term क्या हो, गिवन हो। इन तीन फार्मूला को आप कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। अब इसके ऊपर जो है हम कुछ एग्जाम्पल करते हैं और देखते हैं कि कैसे जो है क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं। हमारे पास न्यूमेरिकल है in an AP, in an arithmetic progression if mth term is n, mth term क्या दी गई है, एन दी गई है, और nth term is m। तो देखिए क्या दिया गया है, ए एम, mth term क्या दी गई है, a plus m minus one into d कितनी दी गई है, एन दी गई है। और एनथ टर्म क्या होगी, ए एन होगी, तो वो कितनी दी गई है, a plus n minus one into d is m, वो क्या दी गई है, एम। मान लेते हैं इसे इक्वेशन नंबर वन, इसे मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। हमें क्या बोला है, फाइंड पीएथ टर्म। तो पीएथ टर्म क्या होगी, पहले तो पीएथ टर्म लिखिए A P, A plus P minus one into D. अब आप देखिए इस टर्म को निकालने के लिए हमें किस किस वैल्यू की आवश्यकता है। एक तो हमें ए का पता होना चाहिए और दूसरा डी का पता होना चाहिए। तो a arithmetic progression A P th term जो हो गया, हमें इससे पूछा पी एथ टर्म इजीली निकल जाएगा अगर हम ए का पता होगा और डी का पता होगा। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलना। देखिए अब हम फर्स्ट और सेकंड टर्म को मान लीजिए सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, तो यहाँ पर माइक नेगेटिव साइन और यहाँ पर भी नेगेटिव साइन, कितना आ जाएगा, यह इस ए से ये के कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर देखिए m minus one minus n minus one, minus n minus minus क्या हो जाएगा, plus one into d, common नहीं रखा, एन माइनस एम। बिल्कुल इजी है, स्टेप बाय स्टेप चलना है। माइनस वन के साथ प्लस वन कैंसिल हो गया, कितना आया, m minus n into d. यहाँ पर मैं माइनस कॉमन ले लेता हूं तो कितना आ गया, एम माइनस एन, क्योंकि एम प्लस का हो जाएगा एन माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ से डी कितना आ गया, माइनस वन, यहाँ से डी कितना आया, माइनस वन आया। बिल्कुल इजी है, ठीक है। अब d हमारे पास माइनस वन आ गया। अब हमें d की वैल्यू तो पता चल गई, हमें a पता होना चाहिए। A भी हमारा इन्हीं दो इक्वेशन से निकलेगा। एक बार हमने सब्ट्रैक्ट कर लिया, अब जो है इन इक्वेशन को क्या है ऐड कर लीजिए। Add one and two, add equation number one and two, we get देखिए two a plus m minus one plus n minus one into d which is equal to n plus m. क्योंकि अब जो है हम इक्वेशन को क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, two a plus m plus n minus two और डी कितना है हमारे पास, माइनस वन निकला है, minus one which is equal to n plus m. अब यहां से आप देखिए टू ए प्लस माइनस से अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आया, minus m minus n plus two which is equal to n plus m. यहां से टू ए कितना आ गया हमारे पास, देखिए एन प्लस एम, इनसे परली साइड ले गए, plus m plus n minus two. यहां से टू ए कितना आ गया हमारे पास, two time m plus n minus one, two से टू कैंसिल हो गया, ए कितना आ गया, m plus n minus one. अब हमारे पास ए भी आ गया, हमारे पास डी भी आ गया, तो अब हम जो है पीएथ टर्म बिल्कुल इजी से निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, ठीक है, सब्सटीट्यूट कर दीजिए, AP निकलेगी हमारी पी एथ टर्म, ए कितना है हमारे पास m plus n minus one plus p minus one into d, d कितना है माइनस वन है, कितना आया देखिए m plus n minus one minus p minus minus plus one, one के साथ वन कैंसिल, तो पी एथ टर्म हमारे पास कितनी आ गई m plus n minus p। यह जो है हमारा राइट आंसर है। इस तरीके से जो है क्वेश्चन सॉल्व होना है। आई होप यह क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if sum of n term of an AP is np plus half n into n minus one into q, find the common difference. देखिए क्वेश्चन हमें क्या बोल रहा है, स्टेप बाय स्टेप चलना है और आंसर हमारे पास बिल्कुल इजी निकल जाएगा। ये बोल रहा है कि सम ऑफ एन टर्म, मान लीजिए लेट एन टर्म ले लेते हैं कोई भी, a one plus a two plus a three comma a four so on to n term ले ली हमने, कहाँ तक ले ली, ए एन तक ले ली। ठीक है, तो इनका सम क्या दिया गया है, एस एन क्या होगा, a one plus a two plus a three plus a four plus so on plus a n, कितना दिया गया है देखिए N P plus half n into n minus one into q, यह हमारे पास दिया गया है इनका सम। हमसे पूछा गया है कॉमन डिफरेंस। ठीक है, कॉमन डिफरेंस कैसे निकलेगा, देखिए आप कॉमन डिफरेंस निकला अगर a two minus a one हम कर दें या a three minus a two हम कर दें, ठीक है, तभी हमारे पास कॉमन डिफरेंस निकलेगा। तो हमें या तो ए वन की वैल्यू चाहिए और ए टू की वैल्यू चाहिए या ए थ्री और ए टू की वैल्यू चाहिए। तो यहाँ से ए वन और ए टू की वैल्यू निकालना ज़्यादा आसान है। देखिए कैसे, अगर हम एक टर्म का सम लेते हैं, किसी एक टर्म का सम लेते हैं, तो एस वन ले लिया, वो कितना आएगा, एक ही टर्म ली है तो ए वन होगा, बाकी टर्म उसमें नहीं है क्योंकि हमने एक ही टर्म का सम लिया। Which is equal to n कितना आया one, p plus half one into one minus one into q zero हो गया, which is equal to p. यहां से क्या आया, एस वन जो है किसके बराबर आया, ए वन एक टर्म ली है तो कितना आया, पी आया हमारे पास। अब ए वन हमारे पास निकल गया, हमें क्या निकालना है, ए टू निकालना है। तो देखिए ए टू भी निकालते हैं। अब हम दो टर्म्स ले लेते हैं, कितनी टर्म्स ले लेते हैं, दो टर्म। एस टू ले लिया, कितना आया, sum of a one plus a two, ठीक है, एस टू ले लिया, एन कितना है हमारे पास, टू है, तो यहाँ पर कितना आया, two p plus one by two into two into two minus one, one into q, which is equal to two p plus q. यह क्या आ गया हमारे पास, एस टू। एस टू कितना आया हमारे पास यहाँ पर देखिए, a one plus a two, क्योंकि हमने दो टर्म का सम लिया, ये हमारे पास टर्म्स हैं, which is equal to two p plus q. अब यहां से देखिए एस टू क्या निकलेगा, यहां से ए टू निकलेगा हमारे पास यहाँ पर S two minus a one, और ए वन कितना है, एस वन है, तो यह कितना आया, S two minus S one, ठीक है, तो ए टू की वैल्यू भी हमारे पास आ गई। एस टू कितना है अब हमारे पास, टू पी प्लस क्यू है, एस टू की वैल्यू देखिए two p plus q minus S one कितना है, पी है, तो कितना आ गया, यह आ गया हमारे पास P plus Q, ठीक है। ए टू की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, पी प्लस क्यू आ गई। अब हमसे पूछा गया था कॉमन डिफरेंस, हमें पता है कॉमन डिफरेंस क्या होता है, A two minus A one. A two कितना आया हमारे पास, देखिए P plus Q minus A one, A one कितना है, पी है, माइनस पी, पी के साथ पी कैंसिल, तो आंसर क्या आ गया हमारा, क्यू। तो हमसे पूछा गया था कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस कितना आया हमारा, क्यू आया। इस तरीके से जो है क्वेश्चन होना है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलना है, बिल्कुल भी कंफ्यूज जो है हमें नहीं होना है। नेक्स्ट न्यूमेरिकल हमारे पास है find the sum of n term of AP whose kth term is five k plus one. देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, लेकिन आपको जो है क्वेश्चन के स्टेटमेंट पढ़ के उसको थोड़ा सा समझना है, और ये समझ आपको तभी आएगी जब जितनी आप इसकी जो है प्रैक्टिस करेंगे। हमसे क्या पूछ रहा है, केथ टर्म कितनी दी गई है, देखिए ए के कितना दिया गया है हमारे पास, फाइव के प्लस वन। हमसे पूछा गया है एस एन निकालिए, सम ऑफ एन टर्म हमें पता है एस एन का क्या फार्मूला होता है, n by two two a plus n minus one into d, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हमें ए का पता होना चाहिए, डी का पता होना चाहिए, अपने आप जो हमारा सम निकल जाएगा। और ए और डी हमारे इस वैल्यू से निकलेंगे कैसे, हमें बोला गया केथ टर्म कौन सी है, फाइव के प्लस वन, तो ये हो गई हमारी जनरल टर्म। अब ए वन निकालिए, के को वन पुट कीजिए, five plus one which is equal to six, A two कितना आ गया, फाइव टू ज़ा टेन प्लस वन इलेवन, ए थ्री कितना आ गया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन प्लस सिक्सटीन, ठीक है। तो ए वन हमारे पास सिक्स आ गया। अब यहाँ पर आप देखिए डी कितना आएगा, डी होगा A three minus A two which is equal to sixteen minus eleven which is equal to five, या इलेवन माइनस सिक्स वो भी फाइव हो गया। डी भी हमारे पास आ गया, ए वन भी हमारे पास आ गया। सब्सटीट्यूट कीजिए, एस एन बिल्कुल इजी निकल जाएगा। देखिए n by two, two a, a कितना है six plus n minus one into d कितना है five, which is equal to n by two, six two jar twelve plus five n minus five, बिल्कुल इजी है, बिल बहुत आसान है, which is equal to n by two, twelve से फाइव गए सेवन प्लस फाइव एन। तो ये जो है हमारे पास एस एन आ गया किन टर्म का, एन टर्म का, जिसमें जो केथ टर्म क्या दी गई थी five k plus one. I hope मेरे द्वारा पढ़ाया गया आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। एक और बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला मैं आपको बताने जा रहा हूं जिसके आधार पर जो है एग्जाम में काफी बार जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए मान लीजिए A B C three terms हैं हमारे पास, थ्री नंबर हैं, किसमें, arithmetic progression में। तब क्या होगा इसका अर्थमेटिक मीन, देखिए A plus C divide by two is equal to B. इस फार्मूला को जो है आप याद कर लीजिए। अगर ए बी सी तीन नंबर हमारे पास arithmetic progression सीरीज में है तो पहले और तीसरे नंबर का जो सम होगा उसको जब दो से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास टू बी आ जाएगा। यह क्या इंप्लाइज करता है, two b is equal to A plus C. यह फार्मूला जो है कई बार डायरेक्ट भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो इसके आधार पर कई बार जो है क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं। देखिए इसको फार्मूले को वेरीफाई भी कर लेते हैं, कोई AP ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए वन थ्री फाइव सेवन। तो मान लीजिए पहले तीन नंबर ले लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं A plus C one plus five divide by two जो क्या है बी के बराबर होने, five plus one six divide by two which is equal to three. एक और सीरीज ले लेते हैं, देखिए टू फोर सिक्स एट, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं टू बी जो है हमारे पास क्या होना चाहिए, ए प्लस सी के बराबर होना चाहिए। टू बी, बी हमारे पास फोर है, four two jar eight which is equal to A plus C two plus six which is equal to eight. तो यहाँ से जो है यह फार्मूला हमारा प्रूफ हो रहा है। तो यह AP में arithmetic progression में बस यही था। आपको जो है ये फार्मूला आने चाहिए, क्वेश्चन इसके बहुत ईजी हैं, इनके आप प्रैक्टिस कीजिए, एग्जाम में जो है आप बड़े इजीली जो है arithmetic progression के क्वेश्चन जो है कर जाएंगे। कल जो है हम ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के बारे में पढ़ेंगे, तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, पूरी वीडियोस को देखिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।